अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट आज जो है हम anatomy का एक लेक्चर bone Surface Marking जो है वो पढ़ेंगे, ठीक है? तो चलो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, ये हमारे पास सारे बोन मार्किंग्स है जिसमें linear, round, sharp, expanded, small, flat, articulation, depression, opening, ये सब आता है। ये सब हम जो है एक एक पढ़ के, एक एक जो है डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है? अच्छा, पहला हमारे पास आता है लीनियर एलिवेशन, मतलब वो एलिवेशन जो बिल्कुल स्ट्रेट हो या फिर उसकी एलिवेशन जो है लाइन की शेप में हो, ठीक है। तो पहला हमारे पास इसमें आता है line, line in the bone. हमारे पास एक सादा सी लाइन होती है जो कि बोन के ऊपर प्रेजेंट होती है, जिसमें किसी टाइप की जो है अटैचमेंट नहीं होती। यहाँ पे देखिए हमारे पास सुपीरियर नॉचल लाइन हमारे back of the skull occipital region पे मौजूद होती है, जिसमें हमारे पास किसी टाइप की अटैचमेंट नहीं होती। Same to same inferior nuchal line, ये भी एक टाइप की लाइन है जो कि ना की ना ही इसमें एलिवेशन होती है, कुछ भी ऐसा खास इसमें नहीं होता, जस्ट सिंपल सी ये लाइन होती है। अच्छा, इसके बाद जो हमारे पास आता है वो रिज है। ये हमारे पास एक rough margin on the lower part, मतलब हमारे पास जो बोन होता है यहाँ पे इसमें रफ कुदरी कुदरी हुई एक एरिया होती है, मार्जिन होती है जो कि एक्चुअली लोअर पार्ट पे मौजूद होती है हमारे बोन पे। यहाँ पे देखिए जो इलियक क्रेस्ट का, इलियक क्रेस्ट का लोअर एरिया जो होता है ना, सॉरी इसमें इतना ख़ास, मतलब ये इलियक क्रेस्ट के साइड वाइज जो आपको लाइन दिखाई दे रही है ना, इसको हम क्या कहते हैं, रिज, ठीक है। ये भी एक स्पेसिफाइड एरिया होता है जो कि सपोर्ट कर रहा होता है किस चीज़ को। अगर let suppose के नीचे जो है किसी चीज़ की अटैचमेंट है, लिगामेंट्स की या फिर मसल्स की अटैचमेंट है, तो सॉरी लिगामेंट्स और जो है टेंडन उसकी अटैचमेंट है, तो सॉरी टेंडन और मसल की अटैचमेंट है, तो ये जो है इसको क्या कर रहा होता है, सपोर्ट कर रहा होता है। इसके बाद हमारे पास जो आता है crest, the rise and prominent part of the edge of the bone. आपके बोन के एजिस का जो प्रोमिनेंट या राइज पार्ट होता है ना, उसको हम क्या कहते हैं, क्रेस्ट। क्रेस्ट जो है often the site where tissues, connective tissue and attach muscle to bone. ये हमारे पास वो एरिया होता है जो, जो कि आपके मसल्स को जो है अटैच कर रहा होता है किस चीज़ के साथ, बोन के साथ, with the help of connective tissues that is tendon. ये टेंडन के ज़रिए आपके मसल को जो है अटैच कर रहा होता है किस चीज़ के साथ, बोन के साथ। यहाँ पे देखिए इलियक क्रेस्ट, ये इस चीज़ का एग्जाम्पल है, किस चीज़ का, क्रेस्ट का, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखिए हमारे पास लेटरल सुप्राकॉन्डाइलर रिज और मीडियल सुप्राकॉन्डाइलर रिज, ये हमारे पास रिज के एग्जाम्पल्स हैं।
अच्छा, इसके बाद हमारे पास आता है राउंड एलिवेशन। इससे इससे पहले हमारे पास क्या था? लीनियर एलिवेशन। अब हमारे पास जो है सेकंड वन हमारे पास आ रहा है वो हमारे पास राउंड एलिवेशन। राउंड एलिवेशन मतलब एलिवेटेड एरिया हो लेकिन उसकी स्ट्रक्चर जो है वो राउंड अबाउट हो। अच्छा, इसमें हमारे पास पहला जो आता है हमारे पास प्यूबिक ट्यूबरकल, मतलब ट्यूबरकल रीजन जो कि हमारे पास प्यूबिक रीजन में मौजूद होता है। अच्छा, the pubic tubercle is a round bony projection located on the lateral end of the pubic crest. Pubic tubercle जो है हमारे पास राउंड बॉडी प्रोजेक्शन है जो कि लैटरली मौजूद होता है किस चीज़ को? प्यूबिक क्रेस्ट को। अब हमारे पास प्यूबिक क्रेस्ट क्या चीज़ है? देखिए यहाँ पे आपके पास मार्क किया गया है, ये वाला एरिया जो है ये हमारे पास प्यूबिक क्रेस्ट है। अच्छा, इसके दोनों साइड पे मतलब एक जो है राइट प्यूबिक क्रेस्ट है, एक लेफ्ट प्यूबिक क्रेस्ट। लेफ्ट और राइट प्यूबिक क्रेस्ट के लेटरल साइड पे जो एरिया एक उभरी हुई एरिया स्मॉल एरिया है उसको हम क्या कहते हैं? प्यूबिक ट्यूबरकल, जैसे यहाँ पे मार्क की गई है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अब हमारे पास आता है प्रोट्रूबरेंस। प्रोट्रूबरेंस क्या चीज़ है हमारे पास? सिमिलर टू प्रोसेस, इसकी स्ट्रक्चर जो है वो प्रोसेस की तरह होती है, स्वेलिंग होती है इसमें, bulging part of the bone, या हम इस, हाँ, इसकी और डिफिनीशन में हम कहते जाते हैं are a bone body part that bulge outward from the surface. हमारे नॉर्मल सरफेस से अगर कोई आ, कोई पार्ट या कोई हिस्सा बाहर की तरफ निकल आता है ना, तो उसको भी हम क्या कहते हैं? प्रोट्रूबरेंस, ठीक है। प्रोट्रूबरेंस की एग्जांपल जो है, अच्छा यहाँ पे देखें ओसिपिटल, एक्सटर्नल ओसिपिटल प्रोट्रूबरेंस, जैसे लाइन मार्क की गई बिल्कुल middle of the occipital region में, ये क्या है? इस प्रोट्रूबरेंस का एग्जांपल है एक्सटर्नल ओसिपिटल प्रोट्रूबरेंस। अच्छा, इसके बाद हमारे पास क्या आता है, जो थर्ड वन जो है वो है ट्यूबरोसिटी। ट्यूबरोसिटी जो है ये एक मॉडरेट प्रोमिनेंस है where muscle and connective tissue attach. Tuberosity हमारे पास मॉडरेट मतलब एक स्मॉल होता है, एक लार्ज होता है, एक मॉडरेट होता है, माइल्ड, मॉडरेट एंड सवेयर, ये भी आप कह सकते हैं। तो मॉडरेट एक मिडल टाइप का प्रोमिनेंस होता है जो जहाँ पे आपके मसल्स और कनेक्टिव टिश्यूज़ अटैच होता है किस चीज़ के साथ? बोन के साथ। यहाँ पे देखिए greater and lesser tuberosity. Greater tuberosity हमारे पास posterior face of the humerus पे मौजूद होता है और लेसर ट्यूबरोसिटी हमारे पास anterior face of the humerus पे मौजूद होता है।
अच्छा, इसके बाद हमारे पास क्या आता है, malleolus. The medial malleolus is the prominence of the inner side of the ankle form by the lower end of the tibia. Medial malleolus क्या चीज़ है? ये एक प्रोमिनेंस पार्ट है जो कि inner side of the ankle पे बनता है और ये एक्चुअली बनता है किस चीज़ से? Lower end of the tibia से। Same to same lateral malleolus, ये जो है प्रोमिनेंस है आउटसाइड ऑफ the ankle पे और ये बना होता है हमारे पास lower end of the tibia पे। ये हमारे पास एक्चुअली एक सेपरेटेड बोन नहीं होता बल्कि एक हिस्सा होता है किस चीज़ का, लार्ज बोन के एंड का, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास एग्जाम्पल्स है, देखिए lateral malleolus and medial malleolus. Lateral malleolus हमारे पास टिबिया फिबुला का एग्जाम्पल है और मेडियल मेलियोलस हमारे पास टिबिया का एग्जाम्पल है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है ट्रोकेंटर। ट्रोकेंटर जो है greater and lesser trochanter of the femur, greater and lesser trochanter of the femur. यहाँ पे जो है ट्यूबरोसिटी और ट्रोकेंटर, ट्यूबरोसिटी भी, भी, भी हमारे पास क्या होता है, मसल और टिश्यू की अटैचमेंट होती है बोन के साथ। ट्रोकेंटर पे भी मसल्स और टिश्यू की अटैचमेंट होती है बोन के साथ। डिफरेंस क्या है, सिर्फ इसमें साइज़ का डिफरेंस होता है। ट्यूबरोसिटी जो है वो स्मॉल साइज़ का होता है, ट्रोकेंटर जो है वो लार्ज साइज़ का होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ग्रेटर ट्रोकेंटर और इसके नीचे देखिए लेसर ट्रोकेंटर। ग्रेटर ट्रोकेंटर और लेसर ट्रोकेंटर हमारे पास फीमर रीजन पे मौजूद होता है और ट्यूबरोसिटी जो है वो भी वो हमारे पास मेनली जो है आ, आ, उस पर ह्यूमरस पे मौजूद होता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास क्या आता है, शार्प एलिवेशन। इस, बाकी जो थे वो लीनियर या फिर राउंड, यहाँ पे एलिवेशन जो है वो शार्प है। इसमें हमारे पास पहला जो आता है वो स्पाइनस प्रोसेस है। ये bony projection of the posterior या back of the each vertebra. हमारे ईच वर्टिब्रिया, हर एक वर्टिब्रिया मेनली जो टिपिकल वर्टिब्रिया होता है ना, उनके बैक पे एक एलिवेशन होती है जिसको हमारे हम क्या कहते हैं, जो कि ऑलमोस्ट शार्प टाइप की होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, स्पाइनस प्रोसेस। हमारे पास सिर्फ एक वर्टिब्रिया है सी वन, जिसके बैक रीजन पे हमारे पास स्पाइनस प्रोसेस नहीं होता। उसके अलावा ऑलमोस्ट सारे वर्टिब्रियाज जिसमें जिसके स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, लेकिन आ, सारे वर्टिब्रा थर्टी टू वर्टिब्रा जितने रहते हैं उनके सारे बैक पॉइंट पे या पोस्टीरियरली जो है हमारे पास एलिवेशन होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, स्पाइनस प्रोसेस। अच्छा, Styloid process styloid process जो है ये एक cylinder slender needle like projection होता है जो कि जिसकी लेंथ जो है वो वेराइंग मतलब डिफरेंट होती है टू टू थ्री सेंटीमीटर मतलब हर एक बंदे में या ऑलमोस्ट एज वाइज या जेंडर वाइज जो है इसमें डिफरेंसेस होती है। अच्छा styloid process project from the inferior part of the petrous temporal bone and offer attachment to the styloid ligament and stylohyoid, uh, stylopharyngeus and styloglossus muscle. यहाँ पे जो है ये एक प्रोजेक्शन है जो कि मौजूद होता है inferior part of the petrous temporal bone पे और यहाँ पे अटैचमेंट होती है किस चीज़ की? स्टाइलोहाइड लिगामेंट की, स्टाइलोहाइड, स्टाइलोफेरेंजियस एंड स्टाइलोग्लोसस मसल्स की, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये क्या है हमारे पास स्पाइनस प्रोसेस जो कि आपके वर्टिब्रा के पोस्टीरियरली पाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास क्या है स्टाइलॉइड प्रोसेस जो कि एक नीडल लाइक प्रोजेक्शन है और आपके टेम्पोरल बोन से निकलता है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास क्या आता है एक्सपेंडेड एंड ऑफ आर्टिकुलेशन। हमारे बोन से कुछ हिस्से निकलते हैं जो कि मेनली आर्टिकुलेशन में हेल्प देते हैं। इसमें हमारे पास पहला जो आता है वो है हेड। हेड जो है एक राउंड प्रोमिनेंट एक्सटेंशन होता है बोन का that form part of the joint, जो कि आपके जॉइंट के हिस्सा को बनाने में हेल्प देता है। It is separated from the shaft, ये शाफ्ट से अलग होता है ऑफ the bone, मतलब बोन के शाफ्ट से अलग होता है with the help of neck, ठीक है। The head is usually covered by hyaline cartilage inside synovial capsule. आपके हेड को जो है मतलब बोन के हेड को जो है उसको कवर किया हो किया गया होता है हियालिन कार्टिलेज से inside synovial capsule. Synovial capsule के अंदर जो है हाइलिन कार्टिलेज जो है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है किस चीज़ को, हेड ऑफ the bone को। It is the main articulating surface for the adjacent bone forming ball and socket joint. आपके बॉल एंड सॉकेट जॉइंट का जो मेन पार्ट होता है ना वो आपका हेड ऑफ द बोन होता है। एग्जाम्पल हमारे पास ह्यूमरस हेड है, फीमर हेड है या फिर रेडियस हेड, ये क्या है एग्जाम्पल है हेड्स के आपके बोन के। अच्छा, इसके बाद हमारे पास आता है कॉन्डाइल। कॉन्डाइल जो है ये राउंड प्रोमिनेंस है जो कि एंड ऑफ द बोन में पाया जाता है। Most often part of the joint ये हमारे पास है an articulation with the another bone. ये हमारे पास लोअर एरिया पे, lower end of the bone पे जो अटैचमेंट होती है ना, ये हमारे पास कॉन्डाइल के थ्रू होती है और हमारे पास दूसरे बोन के साथ इसकी आर्टिकुलेशन में हेल्प देता है। ये मैं आपको डायग्राम में दिखा देता हूँ। ये देखिए, आ, हाँ फीमर कॉन्डाइल ये हमारे पास क्या कर रहा है, आपके हम जो नीचे बोन मौजूद होता है ना टीबिया, उसके साथ हमारे पास अटैचमेंट में हेल्प देता है। सेम टू सेम आपके ह्यूमरस का जो बोन होता है वो आपके रेडियस या फिर आ, हाँ रेडियस मेनली उसके साथ अटैचमेंट के लिए हेल्प देता है। और ये हमारे पास क्या है, head of the bone, rounded structure है जो कि आपके बॉल एंड सॉकेट जॉइंट को कंप्लीट करता है। अच्छा, epicondyle, the prominence prominence that set atop of the condyle. हमारे कॉन्डाइल रीजन के ऊपर वाले हिस्सों को हमारे पास क्या कहते हैं, epicondyle. The epicondyle attach muscle and connective tissue to the bone, providing support to the to this skelet musculoskeletal system. ये हमारे पास प्रोमिनेंट साइट होता है, किस चीज़ के ऊपर पाया जाता है, कॉन्डाइल के ऊपर पाया जाता है। एपिकोंडाइल जो है वो अटैचमेंट प्रोवाइड कर रहा है किस चीज़ को, मसल्स को और कनेक्टिव टिश्यू को जो कि आपके बोन के साथ अटैच होता है, और स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड कर रहा है किस चीज़ को, मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम को। मतलब आपके पूरे जॉइंट को जो है वो क्या कर रहा होता है, ये स्टेबलाइज कर रहा होता है। अच्छा, यहाँ पे देखिए लैटरल एपिकोंडाइल जो कि आपके कॉन्डाइल के ऊपर पाया जाता है, और same to same medial epicondyle जो कि आपके कॉन्डाइल रीजन के बिल्कुल ऊपर है। मीडियल मतलब toward the body and lateral means away from the mid line. अच्छा, इसके बाद हमारे पास क्या है, small flat area for articulation. इससे पहले हमारे पास क्या था, राउंड एरिया, मतलब expanded round area for articulation. यहाँ पे हमारे पास क्या है, flat, small flat area for articulation. इसमें हमारे पास एक ही एग्जांपल आता है, वो हमारे पास facets. A small flat surface on the bone or tooth or other hard body. हमारे पास जो स्मॉल फ्लैट एरिया होता है बोन के ऊपर, टीथ के ऊपर या फिर अदर हार्ड बॉडी पार्ट के ऊपर जो स्मॉल फ्लैट एरिया होता है ना, उसको हम क्या कहते हैं, फैसेट्स। फैसेट्स को भी कवर किया गया होता है ह्यालिन कार्टिलेज से, जो कि और बोन को क्या कर रहा था, अटैचमेंट प्रोवाइड कर रहा होता है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास आता है डिप्रेशंस। मतलब आपके बोन्स में जो डिप्रेशंस आई होती है, जो गद्दा सा बना होता है, उनको हम अब पढ़ेंगे। <clears throat> इसमें हमारे पास पहला क्या आता है, नोच। नोच जो है ये एक डिप्रेशन पाया जाता है in bone which often but not always Mostly but not always provide stabilization to adjacent articulating bone. हमारे पास जो नोच होता है आपके बोन पे, अगर लेट सपोज नोच मौजूद होता है, वो मोस्टली लेकिन हमेशा नहीं, हमेशा स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड नहीं कर रहा होता है किस चीज़ को, आर्टिकुलेटिंग बोन को। मतलब जो दूसरा बोन इसके साथ अटैच हुआ होता है ना, उसको हमेशा स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड नहीं कर रहा होता, लेकिन मोस्टली ये क्या कर रहा होता है, स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड कर रहा होता है। अच्छा, <clears throat> groove, groove क्या चीज़ है? A furrow in the bone. अच्छा, ग्रूव को मैं ऐसे ही समझा देता हूँ। हम हमारे बोन के ऊपर जो कि थ्रू आउट the bone हमारे पास एक एरिया मौजूद होता है, जो जैसे लेट सपोज एक कदा सा बना होता है या दरार सी बनी होती है आपके पूरे throughout the length of the bone, जो कि क्या कर रही होती है, स्पेस प्रोवाइड कर रही होती है किस चीज़ को, नर्व को या फिर वेसल्स को, या फिर आपकी प्रोवाइड स्पेस फॉर अवॉइड, अच्छा, या फिर स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड कर रही है, या फिर सपोर्ट या स्टेबिलिटी या फिर जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही होती है किस चीज़ को, ब्लड को और वेसल्स को फ्रॉम एक्सटर्नल फोर्सेस या फिर एडजेसेंट मसल कंप्रेशन से। अगर आपके मसल्स या फिर एक्सटर्नल फोर्स या फिर किसी और चीज़ की वजह से फोर्स एग्जर्ट हो रहा है आपके बोन पे, तो उसके ऊपर वेसल्स पाई जाती है और नर्व पाई जाती है। तो ग्रूव क्या कर रहा होता है, वो इन मसल्स और इन वेसल्स को या इन नर्व को जो है क्या कर रहा होता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर, सॉरी मसल्स नहीं, वेसल्स और नर्व को क्या कर रहा होता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा होता है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास थर्ड वन क्या आता है, फोसा। फोसा जो है ये एक एनाटॉमिकल डिप्रेशन है, पेट लाइक स्ट्रक्चर है या फिर होलो एरिया। हमारे जिस्म में कहीं पे भी एनाटॉमिकल डिप्रेशंस, पेट या फिर होलो एरिया जहाँ पे पाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, फोसा। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ फोसा की एग्जांपल। ये देखिए एंटीक्यूबिटल फोसा, ये क्या है, एग्जांपल है फोसा का। <clears throat> इसके बाद हमारे पास आता है ये देखिए नोच, फिबुलर नोच यहाँ पे पाया जाता है जो कि आपकी फिबुलर को अटैचमेंट प्रोवाइड कर रहा होता है, लेकिन अगर यहाँ पे अटैचमेंट प्रोवाइड, शायद कहीं और जगह पे ये अटैचमेंट ना, सॉरी स्टेबलाइजेशन प्रोवाइड ना कर रहा हो। यहाँ पे देखिए हमारे पास ये देखिए स्ट्रेट ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर या फिर ग्रूव मौजूद है आपके बोन में, जो कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा होता है किस चीज़ को, आपके वेसल्स और नर्व्स को।
अच्छा इसके बाद हमारे पास आते हैं ओपनिंग्स। हमारे बोन्स या फिर बॉडी में जहाँ पे ओपनिंग्स पाई जाती है उनको अब हम पढ़ेंगे। उसमें पहला पहला हमारे पास आता है फिशर। फिशर <clears throat> यहाँ पे देखिए फिशर जो है सुपीरियर ऑर्बिटल फिशर। फिशर जो है ये एक हमारे पास कुदरी हुई ओपनिंग होती है, फिर दरार अगर आप कह सकते हैं या फिर क्रैक अगर आपके बोन में आ जाता है जो कि राउंड अबाउट राउंड स्ट्रक्चर का ना हो तो उसको हम मेनली क्या कहते हैं फिशर। फिशर भी क्या कर रहा होता है, वेसल और ब्लड वेसल्स और नर्व को क्या कर रहा होता है, सप्लाई कर रहा होता है एक रीजन से दूसरे रीजन में। मतलब एक ओपनिंग है बोन में जो कि क्रैक लाइक स्ट्रक्चर उसका होता है जो कि एक पाथवे प्रोवाइड कर रहा होता है किस चीज़ को, नर्व को और ब्लड वेसल्स को। इसके बाद हमारे पास ओपनिंग दूसरी जो ओपनिंग आती है उसको हम क्या कहते हैं, फॉरमेन। फॉरमेन क्या चीज़ है, ये एक होल होता है आपके बोन में जो कि राउंड अबाउट स्ट्रक्चर होता है और ये क्या कर रहा होता है, ब्लड वेसल्स और नर्व को जो है एक पैसेज वे प्रोवाइड कर रहा होता है। इसके बाद हमारे पास थर्ड वन क्या आता है, वो है कैनाल। कैनाल क्या है, ये एक आर्टिफिशियल पाथवे भी आप इसको कंसीडर कर सकते हैं या फिर ट्यूबुलर ट्यूबुलर एनाटॉमिकल पैसेज या फिर चैनल। एक ट्यूबुलर एनाटॉमिकल पैसेज आपके जिस्म में या फिर एक चैनल आपके जिस्म में जो कि एक पाथवे प्रोवाइड कर रहा होता है एक स्पेसिफाइड रीजन को, तो उसको हम क्या कहते हैं, कैनाल। जस्ट लाइक आपके external auditory meatus, external auditory के मियाटस के बाद जो कैनाल आता है ऑडिटरी कैनाल, उसको हम एज एग्जांपल लेते हैं किस चीज़ के लिए, कैनाल के लिए। इसके बाद हमारे पास मियाटस आता है, ये एक पैसेज या ओपनिंग है आर अ वे, एक रास्ता है to the body which lead to interior. यहाँ पे ए नहीं है, ये आई है, आई इंटीरियर। ये एक पैसेज है, ओपनिंग है जो कि आपके बॉडी को लीड कर रही है इंटीरियरली। इंटीरियर रीजन को जो लीड कर रही होती है उसके ओपनिंग को हम क्या कहते हैं या उसके दरवाजे को हम क्या कहते हैं, मियाटस। यहाँ पे देखिए एक्सटर्नल आइडिटी ऑडिटरी मियाटस जो कि आपके ऑडिटरी कैनाल को या फिर इंटरनल ऑडिटरी इंटरनल सिस्टम को क्या कर रही होती है, लीड कर रही होती है। ये एक ओपनिंग होती है जो कि आपके कैनाल की पैसेज या फिर दरवाज़ा भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, यही पे हमारा जो है लेक्चर यहाँ, सॉरी यहाँ पे एक और एग्जांपल या फिर डायग्राम आपको मैं दिखा देता हूँ इंफीरियर ऑर्बिटल फिशर की। सुपीरियर ऑर्बिटल फिशर भी मौजूद होता है, इंटीरियर इंफीरियर ऑर्बिटल फिशर जो है यहाँ पे दिखाया गया है और साथ में फोरामेन भी आपको यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है, डायग्राम की शक्ल में। अच्छा, अच्छा स्टूडेंट, यही पे हमारा जो है लेक्चर जो है यहाँ पे ख़त्म होता है बोन मार्किंग का, ठीक है। अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन है, किसी चीज़ की समझ नहीं आ रही, तो काइंडली आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you.